अस्सलामुअलैकुम dear students, welcome to Punjab Technical And Science Academy. उम्मीद करता हूँ कि स्टूडेंट्स आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हम civil 143 basic civil engineering drawing, civil first year और आर्किटेक्ट आर्किटेक्चर जो है इससे रिलेटेड बुक है, तो इसके हम जो है ना इस पूरी बुक के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहला chapter, chapter number one, civil drafting. तो स्टार्ट करते हैं। तसव्वुरात का इजहार बज़रिया खाका जात जो है वो ड्राफ्टिंग कहलाता है। ड्राफ्टिंग जो होती है वो इंजीनियरिंग की ज़बान है। इंजीनियरिंग की बैनुल अक़वामी ज़बान जो होती है वो ड्राइंग होती है। फाइनल ड्राइंग से पहले बनाई जाने वाली रफ ड्राइंग जो होती है वो फ्री हैंड स्केचिंग कहलाती है। दस्ती खाका में इस्तेमाल ना होने वाले औज़ार जो होते हैं वो स्केल कार्ड जो है वो इस्तेमाल नहीं होते। फ्री हैंड स्केचिंग में सबसे बाद में लगाई जाने वाली लाइनें जो होती हैं वो कर्व्स होती हैं, यानी गुलाइयाँ। फ्री हैंड स्केचिंग का कानून जो होता है जिसमें selection of view with more detail, location of view according to sheet size, first drawing with जो लाइट पेंसिल then dark, पहले हल्की पेंसिल इस्तेमाल करते हैं लाइट और फिर डार्क वाली। ऑल ऑफ these, ये सारे के सारे कानून जो लॉज होते हैं ये फ्री हैंड स्केचिंग के प्रिंसिपल्स हैं। दस्ती खाका बनाते हुए उफकी लाइनें लगाई जाती हैं लेफ़्ट टू राइट, बाएं से दाएं तरफ। ऐसी शक्ल जिसका रुकबा और मोटाई नहीं होती उसको हम प्लेन फिगर कहते हैं। सादा ज्योमेट्रिकल डायग्राम कौन सी है? इनमें सादा ज्योमेट्रिकल डायग्राम जो होती है वो रेक्टेंगल और सर्कल होती है, कौन नहीं होती। सॉलिड ज्योमेट्रिकल फिगर जो होती है वो हमारी कौन होती है, ठीक है। फ्री हैंड स्केचिंग के लिए इस्तेमाल होने वाली पेंसिल जो होती है वो सॉफ्ट होती है, यानी नरम होती है। तीन पैमाइशी शक्ल, ठीक है, जो होती है वो क्या कहलाती है? उसको सॉलिड्स कहा जाता है। सादा ज्योमेट्री की शक्ल जो होती है उनमें कौन शामिल नहीं होती। औजारों के बगैर बनाई जाने वाली ड्राइंग जो ड्राइंग होती है उसको फ्री हैंड स्केचिंग कहा जाता है। तो यहाँ तक चैप्टर वन कंप्लीट हो गया। Next chapter, chapter number two, drawing के औजार और दीगर लवाजमात, ठीक है, यानी Drawing Instruments And Accessories.
अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक ए ड्राइंग बोर्ड का साइज़ जो होता है वो 12 इंच ज़रब 9 इंच होता है। अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक बी ड्राइंग बोर्ड का साइज़ जो होता है वो 24 इंच से 18 इंच तक होता है। अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक साइज़ सी ड्राइंग बोर्ड जो होता है, यानी ड्राइंग बोर्ड जो सी टाइप का होता है, उसका साइज़ जो होता है वो 18 इंच से 12 इंच तक होता है। अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक साइज़ सी ड्राइंग शीट जो होती है इसका साइज़ 34 इंच ज़रब 22 इंच होता है। ठीक है, सही हो गया। अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक साइज़ बी ड्राइंग शीट का जो साइज़ होता है वो 11 इंच ज़रब आठ इशारिया पाँच यानी साढ़े आठ इंच होता है। अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक जो हमारी <clears throat> ए ड्राइंग शीट जो होती है इसका साइज़ जो होता है वो 11 इंच ज़रब साढ़े आठ इंच होता है। दोनों एक ही हैं, बी का साइज़ और ए का साइज़ सेम। ठीक है। ब्रिटिश स्टैंडर्ड के मुताबिक कुछ फ़र्क लग रहा है मुझे इनमें, बहरहाल ब्रिटिश स्टैंडर्ड के मुताबिक फुल साइज़ ड्राइंग शीट जो होती है इसका साइज़ जो होता है वो 30 इंच ज़रब 22 इंच होता है। ठीक है। ब्रिटिश स्टैंडर्ड के मुताबिक हाफ साइज़ ड्राइंग शीट जो होती है इसका साइज़ जो होता है वो वो आपका 22 इंच ज़रब 15 इंच होता है। ठीक है। ब्रिटिश स्टैंडर्ड के मुताबिक डबल साइज़ ड्राइंग शीट जो होती है इसका साइज़ 40 इंच ज़रब 30 इंच होता है। जो भी गलती ऊपर हुई होगी वो इंशाल्लाह जो है वो आप कमेंट्स में मुझे बता दें ताकि हम उसके ऊपर रिसर्च करेंगे। उफ़की लाइनें इस औज़ार की मदद से जो है वो लगाई जाती हैं। और वो स्टूडेंट मुझे आपने कमेंट्स में बताना है, मुझे व्हाट्सएप वगैरह नहीं करना, कमेंट्स में बताएं ताकि बाकी लोगों को भी पता चल सके। उफ़की लाइनें जो होती है वो हम टी स्क्वायर की मदद से जो है वो लगाते हैं। ठीक हो गया। असली पैमाइश और ड्राइंग पर बनाई गई शक्ल के साइज़ में जो निस्बत होती है वो स्केल कहलाती है। ठीक है। प्लेन स्केल में कितने पैमाइशी यूनिट होते हैं? प्लेन स्केल में दो पैमाइशी यूनिट होते हैं। अमूदी लाइन लगाने वाला जो औज़ार होता है, जो इंस्ट्रूमेंट होता है, वो सेट स्क्वायर होता है। ठीक है। गोलाई लगाने वाला जो इंस्ट्रूमेंट, जो औज़ार होता है वो कंपास होती है। ठीक है, पुरकार होती है। इसे तीन इंच से कम कुतर के दायरे लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वो इंस्ट्रूमेंट होती है बो कंपास। इस स्केल से पैमाइश के तीन यूनिट जाहिर किए जाते हैं।
ठीक है, और वो होती है आपकी डायगनल्स, डायगनल स्केल होता है। एक स्केल जिस पर गज, फिट और इंच पढ़े जा सकें, ठीक है, उसको हम बोलते हैं डायगनल्स, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट आता है स्केल एक इंच बराबर दस फिट आर एफ, जो रेफरेंस होते हैं वो आपका एक इंच जो होता है वो बराबर दस फीट, तो इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे एक पटा एक सौ बीस, ठीक है ना। दस फीट है, फीट में बारह इंच होते हैं, तो ज़रा दस ज़रा बारह करेंगे तो एक सौ बीस आ जाएगा, तो एक पटा एक सौ बीस, नीचे इंचीज हैं। ड्राइंग के औजार, ये निशान लगा दिया है, ठीक है। ड्राइंग के औजार इस्तेमाल होने, इस्तेमाल से पहले जो होते हैं ये औजार क्लीन होने चाहिए, साफ़ होने चाहिए, वरना ड्राइंग शीट ख़राब हो जाती है, गंदी हो जाती है ना। ड्राइंग के औजार इस्तेमाल के बाद भी हम इन औजारों को क्लीन एंड पैक यानी साफ़ करते हैं और इनको पैक कर देना चाहिए। सेट स्क्वायर को बनाने के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल होता है वो सेलुलाइट होता है, इसलिए वो ट्रांसपेरेंट पेरेंट होता है ना। नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर थ्री जो है वो हरूफ नवीसी होती है, जिसे हम Lettering कहते हैं, यानी लिखावट, ठीक है। ड्राइंग पर लिखाई करने को जो है वो Lettering कहा जाता है। प्रिंटिंग प्रेस पर छपाई के अमल को प्रिंटिंग कहा जाता है। लिखाई के लिए इस्तेमाल होने वाला पेंसिल का जो ग्रेड होता है वो एच होता है, यानी हम एच की पेंसिल इस्तेमाल करते हैं। लिखाई करते हुए सबसे निचली लाइन जो होती है वो ड्रॉप लाइन होती है, ठीक है, इसकी भी चार लाइनें होती है ना, इसलिए लिखाई करते हुए सबसे ऊपर वाली लाइन, सबसे निचली लाइन तो ड्रॉप लाइन हो गई, तो जो सबसे ऊपर वाली लाइन होती है उसको कैप लाइन बोलते हैं, बोलते हैं, ठीक है। सबसे नीचे वाली ड्रॉप लाइन, सबसे ऊपर वाली कैप लाइन। तिरछी लिखाई के लिए झुकाव का जो जाविया, जो एंगल होता है वो हम 67.5 डिग्री जो है वो मुहैया यानी कि देते हैं। सबसे ज़्यादा चौड़ाई इस हरूफ की होती है और वो डब्ल्यू होता है, ठीक है। लिखाई का असूल जो होता है वो ये होता है कि यूनिफॉर्मिटी हो, ठीक है, प्रोपोर्शनलिटी हो, प्रॉपर पेंसिल ग्रेड हो, ऑल ऑफ दीज। लिखाई के लिए जो गाइडलाइन होती है उनमें गाइडलाइन, ये सारी गाइडलाइंस ही होती है ना, जैसे कैप लाइन है, वेस्ट लाइन, ड्रॉप लाइन, यानी लाइन की टाइप्स जो हैं, ऑल ऑफ दीज, ये सारी की सारी लाइनें होती हैं गाइडलाइन। लिखाई का आम अंदाज जो होता है वो होता है वर्टिकल, यानी अमूदी हालत में। सही हो गया। हरूफ की चौड़ाई और ऊंचाई की जो अमूमन निस्बत होती है वो हम रखते हैं चार निस्बत पाँच, ठीक है। चार उफकी होता है और पाँच अमूदी होता है। बारीक सुर्खी में हरूफ की ऊंचाई जो होती है वो बारह मिलीमीटर रखी जाती है। चार निस्बत पाँच में अकहरी लिखाई में हरूफ की जो चौड़ाई होती है वो कितनी होती है? ये पिछला हो गया हमारा, एक मिनट रुकिएगा ज़रा, ये है हमारा, एक मिनट, ठीक है। चार निस्बत पाँच में अकहरी लिखाई में हरूफ की जो चौड़ाई होती है वो चार होती है। जैसे मैंने आपको बताया फर्स्ट हॉरिजॉन्टल और नेक्स्ट फाइव जो है वो वर्टिकल है, तो चौड़ाई चार है और ऊंचाई पाँच है। दो अल्फाज के दरमियान फासला जो होता है इसको हम हाइट ऑफ लेटर कहते हैं। लिखाई की दो मुत्तसिल लाइनों के दरमियान जो वक्फा रखा जाता है उस वो इक्वल टू लेटर साइज यानी लेटर के साइज के बराबर होना चाहिए। ऐसे हरूफ जिनकी मोटाई जो होती है वो आपकी कमर्शियल गोथिक कहलाती है, ठीक है, commercial gothic. Next chapter, chapter number जो फोर है, अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं ज्योमेट्रिकल अशकाल यानी Geometrical Figures, ठीक है, ये ज्योमेट्रिकल शेप्स होती हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा जो है वो है सादा ज्योमेट्री की इश्काल से क्या मुराद है। इससे मुराद होता है टू डायमेंशन, दो पैमाइशी। ठोस ज्योमेट्री की इश्काल जो होती है वो थ्री डायमेंशनल या थ्री डायमेंशंस होती है, तीन पैमाइशी होती है। सादा ज्योमेट्री की जो शक्ल होती है इनमें लाइन, पॉलीगॉन और सर्कल ये सब की सब सब की सब जो होती हैं ये सादा ज्योमेट्रिकल यानी टू डी ड्राइंग्स होती हैं। दो नकात को मिलाने वाले रास्ता को लाइन कहते हैं। ऑब्जेक्ट लाइन की जो मोटाई होती है वो एक बटा दो मिलीमीटर रखी जाती है। ऑब्जेक्ट लाइन को आउटलाइन कहा जाता है। हल्की लाइनें लगाने के लिए इस्तेमाल होने वाली लेड पेंसिल जो होती है वो सिक्स एट एच की होती है, ठीक है, यानी एट एच सिक्स ए उसके बाद वो यानी तरतीब से चलती है। एच वाली जो होती हैं वो हाईलाइट होती हैं, बी वाली होती हैं बोल्ड, बी वाली लिखती हैं आपकी डार्क लिखती हैं और एच वाली लिखती हैं हल्की। हल्की के मुताबिक H one two three four five six seven eight, तो एच एट की जो पेंसिल होगी वो सबसे बारीक लाइन लिखती है, ठीक है। इसी तरह एट बी की पेंसिल जो होगी वो सबसे मोटा लिखती है। गहरी लाइनें लगाने के लिए इस्तेमाल होने वाली लेड पेंसिल, जैसे पीछे बात हुई तो यहाँ पर जो गहरी लाइनें लगाती हैं उससे जो सबसे मतलब जो इसमें लिखी हुई है, ये गहरी लाइनें लगाने के लिए इस्तेमाल होने वाली लेड पेंसिल जो होती है वो कहता है फोर एच की है। हम ड्राइंग के मुताबिक तो यही यूज़ करते हैं, ठीक है ना। कौन सा जाविया मुनफरजा जाविया होता है? जो more than 90 degree and less than 180 degree, जो कि 90 दर्जे से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा हो, इसको अब्स्ट्यूट ऑब्ट्यूस एंगल यानी मुनफरजा जाविया कहा जाता है। ऐसी मुसल्लस जिसके तमाम अजला और जाविये मुख्तलिफ होते हैं, तो इस किस्म की मुसल्लस जो होती है उसको हम रोम्बस कहते हैं। ये गलत बता रहा है यहाँ पर, तो वैसे मुसल्लस रोम्बस कोई मुसल्लस नहीं है, जिसके तमाम जाविये अजला मुख्तलिफ हों उसमें रोम्बस बोल दिया है। बहरहाल अजीब क्वेश्चन है, क्योंकि रोम्बस की तो चार साइड्स होती हैं और मुसल्लस की तीन होती हैं। आइसोस्केल की तीनों साइडें बराबर होती हैं। ट्रेपोजॉइड जो होता है ये ये रेक्टेंगल और ट्राइंगल्स दोनों पर मुश्तमिल होता है। स्क्वायर जो होता है वो आपका वो पता है चार साइड्स वाला होता है और रम्बस स्क्वायर की शक्ल होती है, एक एंगल पर मुड़ा हुआ होता है, यानी 45 डिग्री पर होता है स्क्वायर। तो ये एक बेतुका क्वेश्चन ही है, उस मुसल्लस को हम ट्राइंगल ही बोलते हैं। बहरहाल अजीब क्वेश्चन है। कौन सा जाविया मुनफरजा जाविया है? फिर से आ गया है, आई थिंक कुछ प्रॉब्लम है इसके अंदर। ये भी वही था, ये भी वही क्वेश्चन है। तो इसमें जो मुनफरजा जाविया होगा वो वही होता है जो कि 90 डिग्री से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा होता है। ऐसे जाविये को हम मुनफरजा जाविया कहते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है ए। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन हमारे पास, ऐसी मुसल्लस जिसकी तीनों तरफ की लंबाई मुख्तलिफ हो। स्टूडेंट मैं फिर से कह रहा हूँ, जो भी क्वेश्चन यहाँ पे आपको गलत लगता है उसको ठीक आप लोगों ने करना है, कमेंट्स में भी बता देना है ताकि बाकी लोगों की भी इस्लाह हो सके हो सके क्योंकि इस वक्त मैं रिसर्च नहीं कर रहा, इस वक्त मैं बुक बुक के जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो आपके सामने एक्सप्लेन कर सकता हूँ और उसमें गलती की गुंजाइश हो सकती है, तो इसको भी आपने तस्दीक करनी है। तो ऐसी मुसल्लस जिसकी तीनों अतराफ की लंबाई मुख्तलिफ हो, देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया है। तो फिर इस किस्म की जो हमारी जो क्या कहते हैं उसको, उसने लिखा हुआ है स्केलन, देख लें यहाँ पे ये लिखा हुआ है स्केलन, वो आइसो स्केल है तो ये स्केलन है, तो ये रोम्बस नहीं होगी। ये क्वेश्चन गलत है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ तो इसके ऑप्शंस गलत लिख दिए गए हैं, सही हो गया। तो जो आपकी ऐसी मसला जिसकी तीनों अतराफ की लंबाई है यानी साइड्स जो है वो मुख्तलिफ हों, वो स्केलन ट्राइंगल होती है, ठीक है। आइसोस्केल की तीनों साइडें बराबर होती है, राइट एंगल का एक जाविया 90 डिग्री का होता है। ऑब्ट्यूस एंगल वो जिसका एक एंगल 190 से बड़ा और 180 से छोटा हो। ऐसी मुसल्लस जिसका एक जाविया 90 दर्जा से ज़्यादा होता है, तो फिर उस किस्म की ट्राइंगल को हम आइसोस्केल ट्राइंगल कहते हैं। भी गलत है। यहाँ पर हो क्या रहा है? अच्छा, वो इक्विल इक्विलेटरल होती है, ठीक है। यहाँ पर ये आइसोस्केल कह रहा है, ये भी आपने चेक कर, तस्दीक करें इसकी। ऐसी मुसल्लस जिसका एक जाविया 90 दर्जा का हो, इसमें गलतियाँ लग रही हैं, मुझे लग रहा है कि इसको रिकॉर्ड नहीं करना चाहिए था, बहरहाल आप चेक कर लें। ऐसी मुसल्लस, इसको पहले ना दुरुस्त करना चाहिए था। ऐसी मुसल्लस जिसका एक जाविया 90 दर्जे का हो उसको आइसोस्केल ट्राइंगल कहते हैं, ये माना जा सकता है, बल्कि ये भी गलत लिखा है इसने, उसको तो हम राइट एंगल ट्राइंगल कहते हैं। ये बुक में एमसीक्यूज के आंसर्स गलत दिए हुए हैं, ये कुछ चेक करना पड़ेगा, आखिर ये मैटर क्या है, बिल्कुल गलत है। हम्म, बहरहाल वो आपकी जो है ना, मैं यहाँ पर आपको ठीक करवा देता हूँ, क्योंकि ये तो है कि एक मसला जिसका एक जाविया तो नब्बे का हो जाए वो राइट एंगल हो जाती है। ऐसी चकोर जिसके तमाम अजला बराबर और आमने सामने वाले जाविये बराबर हों, देखिए ये है वो रुम्बस, चकोर होती है वो। पिछले वाले सवालों में जो ऑप्शंस थे वो गलत दिए गए हैं, तो इसको उसने लिखा है पैरेललोग्राम। ऐसी चकोर, पैरेललोग्राम कोई चकोर नहीं होती, वो एक रेक्टेंगल होती है, तो यहाँ भी इसने मिस्टेक की हुई है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास है आठ अजला वाली जो कसीर अजला शक्ल, इसको ऑक्टागोन कहते हैं। अब चेक करते हैं इसने क्या लिखा है, ये हेक्सागोन कह रहा है, देखें वो तो छः अजला वाली होती है, तो यहाँ पे बुक में आंसर्स गलत हैं, उसको कहते हैं ऑक्टागोन, ठीक है। सिलेंडर एक सॉलिड ज्योमेट्रिकल शक्ल है, जो सिलेंडर होता है वो स्फीयर की शक्ल होती है सॉलिड, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं इसने क्या आंसर दिया है, इसके मुताबिक प्रिज्म है, वो भी गलत है, इसका होता है स्फीयर। कौन कौन जो होती है ना, ये एक सॉलिड ज्योमेट्रिकल शक्ल होती है, कौन भी स्फीयर की होती होगी क्योंकि पिरामिड नहीं हो सकता, ठीक है, प्रिज्म भी नहीं होगा, स्फीयर और बोर्ड ये चीज़ें नहीं आएंगी, तो कौन भी स्फीयर ही है मेरी नज़र में। कौन का तराशा, पहले देखते हैं इसने क्या आंसर दिया हुआ है, इसके मुताबिक आंसर है पिरामिड। तो इस चैप्टर में कुछ गड़बड़ है, या तो मल्टीपल चॉइस ऑप्शंस में गलती है या फिर इनके आंसर्स यहाँ पर गलत लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये भी आपने चेक करना है, बुक ये कह रही है। कौन का तराशा जबकि कटिंग प्लेन इसके पैंदे के मुतवाजी हो, अगर उसका मतलब कि जो तराशा कटिंग प्लेन के मुतवाजी होगा तो उसने बोला जी ये सर्कल होगा, ये भी आपने चेक करना है क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम है। कौन का तराशा है जबकि कटिंग प्लेन इसकी अतराफ़ के मुतवाज़ी हो, तो कटिंग प्लेन जो है अतराफ़ के मुतवाज़ी हो, उसने लिखा है जी पैराबोला, ये भी चेक करना है आपने। कौन का तराशा, ये चैप्टर ऐसे ही चलेगा अभी, ठीक है, अभी इसके ऊपर रिसर्च की जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट आता है कौन का तराशा जबकि कटिंग प्लेन अमूदी एक्सिस के मुतवाज़ी हो, वो कहता है इसको हाइपरबोला कहा जाता है, ये भी आपने चेक करना है। बेजा बनाने का जो तरीका होता है इसके मुताबिक जो होता है कि फोर सेंटर मेथड भी यूज़ हो सकता है, डायगोनल भी हो सकता है, parallelogram method, all of these में भी, ठीक है। कौन का तराशा जबकि कटिंग प्लेन अमूदी एक्सिस के मुतवाज़ी हो तो इसको हम कोड कहते हैं। कौन का तराशा वो कहते हैं जिसको वितर कहते हैं, कोड। अच्छा जी, ज्योमेट्री की ऐसी शक्ल जिसके पांच अजला हो, अभी देखते हैं ठीक हुआ आंसर के नहीं। तो जिसके पांच अजला हो उसको पेंटागोन कहते हैं, बिल्कुल ठीक है, अभी आंसर ठीक हो गए हैं। कुछ एमसीक्यूज पीछे गलत थे। जिसके पांच अजला होते हैं ना उसको हम बोलते हैं पेंटागोन। मुसद्दस ये वो होती है ज्योमेट्रिकल शक्ल जिसकी छः मतलब के साइड्स होती हैं, हेक्सागोन को कहा जाता है और उसमें छः मुसल्लसों में इसको तकसीम किया जाता या जा सकता है। तो इसके बारे में है कि ये इक्विलिटरल होती है, तो जाहिर सी बात है कि एक हेक्सागोन होगा जिसकी छः साइड्स होंगी और उसमें बनने छः मुसलसें बनती हैं और छः की छः मुसलसों को अगर हम उनके साइज़ देखें तो वो एक जैसी यानी आपस में बराबर होती हैं। एक पॉलीगॉन जिसकी दस अतराफ होती हैं वो डेकागोन कहलाती है। हाँ ठीक है, दस जो होती हैं डेकागोन होती हैं, ऑक्टागोन की आठ होती हैं, हेक्सागोन की छः और हेप्टागोन की सात। जब एक प्लेन किसी कुरा को मरकज़ से काटे तो कटने वाला हर हिस्सा जो होता है वो हमारा कहलाता है हेमिस्फेयर। ये पी भी आएगा यहाँ पर, हेमिशेयर नहीं है, हेमिस्फेयर कहलाता है। एक जाविया जो नब्बे दर्जे से कम होता है, ठीक है, यानी उसका एक जाविया ए, मतलब एक ही जाविया ही ऐसा है जो नब्बे दर्जे से कम हो जाए तो फिर वो हमारा कहलाएगा एक्यूट एंगल। और अगर वो नब्बे से बड़ा और वन एटी से छोटा हो जाएगा तो वो अपने पहले भी पढ़ा कि वो ऑब्ट्यूस होगा पहले वाला, और अगर नाइन्टी डिग्री होगा तो राइट होगा, राइट एंगल, और अगर आपका वन एटी डिग्री होगा तो उसको हम सप्लीमेंट्री कहा जाएगा, ठीक है। एक मखरूत मुरब्बा यानी स्क्वायर पिरामिड की सतहों की तादाद होती है, तो इसकी जो सतहें होती हैं वो चार होती हैं, ठीक है, फोर साइड्स होती है ना एक मखरूत की। एक मंशूर मुसल्लस की सतहों की तादाद जो होती है वो पांच होती हैं, ठीक है, मंशूर की। एक ऐसी मुसल्लस जिसकी तमाम अतराफ और ज़ाविये बराबर नहीं होते उसको ट्रेपेजियम यानी ज़ुज़ंका टाइप शक्ल जो है वो कहा जाता है। Next chapter, chapter number five, orthographic projection. तो अब हम जो है Orthographic Projection के मुतल्लिक जो है वो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पिछले चैप्टर नंबर फोर में कुछ एमसीक्यूज़ में मिस्टेक थी, उनको आपने जो है वो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना है ताकि हम उसको दुरुस्त कर सकें। और अगर आप इसके करेक्ट आंसर जानते हैं तो वो भी आप क्वेश्चन मेंशन करते हुए वहाँ पर जो है वो कमेंट कर दें। ऐसी सतह जिसकी लंबाई और चौड़ाई होती है उसे प्रोफाइल प्लेन कहा जाता है। कमरे के फर्श के मुतवाज़ी प्लेन जो होता है उसको वर्टिकल प्लेन कहा जाता है। प्रिंसिपल प्लेन कोन जो होती है वो वर्टिकल प्लेन कहलाती है। जब दो प्लेनें या प्लेन सतहें एक दूसरे को क्रॉस करती हैं तो उस वक़्त जो कोऑर्डिनेट्स बनते हैं वो चार होते हैं। तिरछी सतह के मुतवाज़ी प्लेन जो होता है, जो तिरछी सतह के मुतवाज़ी होता है उसको एपी यानी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन कहते हैं। Orthographic Projection भी कहा जाता है। Orthographic Projection के मनाजिर होते हैं, इसके total front view, top view और साइड व्यूज़ होते हैं। यानी ऑल ऑफ these में जितने भी व्यूज़ बताए गए हैं ये सारे के सारे Orthographic Projection के मनाजिर हैं। टॉप व्यू बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाला जो प्लान होता है उसे हॉरिजॉन्टल प्लेन कहा जाता है, यानी उफ़की प्लान। Orthographic Projection में साइड व्यू बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाला जो प्लान होता है <coughs> उस प्लान को हम प्रोफाइल प्लेन कहते हैं, ठीक है। ट्राईहेड्रल एंगल्स से बनने वाले कायमा जावियों की जो तादाद होती है वो आठ होती है। Orthographic Projection में टॉप व्यू की जगह जो है वो ऊपर फ्रंट व्यू के ऊपर होती है। Orthographic Projection में टॉप व्यू की जगह जो होती है वो बिलो दी फ्रंट व्यू यानी फ्रंट व्यू के नीचे होती है। पहले एंगल सिस्टम में Orthographic Projection में फ्रंट व्यू की जगह जो होती है वो प्लेन के ऊपर होती है, ठीक है। ये असूल है सारे के सारे जो है ना असूल यानी प्रिंसिपल्स ऑफ ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शंस हैं। तीसरे एंगल सिस्टम में Orthographic Projection में फ्रंट व्यू जो होता है वो हमारा प्लान्स के नीचे होता है। फ्रंट व्यू को ड्रॉ करने के लिए एक प्लेन इस्तेमाल होता है और उस प्लेन को फ्रंटल प्लेन कहा जाता है। Orthographic Projection को इकट्ठा करने के लिए जो व्यू इस्तेमाल होता है उसको आइसोमेट्रिक व्यू कहा जाता है। Orthographic प्रोजेक्शंस का बरतानवी निज़ाम, ठीक है, जो इसका ब्रिटिश सिस्टम होता है उसको हम थर्ड एंगल जो है वो यानी जो आपका तीसरा एंगल होता है वो कहा जाता है। एक जिस्म का बलाई मंज़र जो होता है उस जिस्म के इस बलाई मंज़र को प्लान कहा जाता है। ट्राईहेड्रल जाविया पैदा होते हैं, यानी ये बनाए जाते हैं जब आपका जिस्म जो होता है यानी एक हॉरिजॉन्टल और दो वर्टिकल प्लेन्स जब एक दूसरे को किता करते हैं कता करते हैं तो उस वक्त ट्राईहेड्रल एंगल जो होता है वो आपका प्रोड्यूस होता है। थर्ड एंगल यानी तीसरा जाविया जो होता है, थर्ड एंगल जो होता है आपका प्रोजेक्शन में, उसके प्रोजेक्शन में जो प्लान होता है ना वो प्लेन आपका जो होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है, ठीक है। Orthographic Projection के जो मनाजिर होते हैं वो आपके फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू ये सारे के सारे होते हैं। डाईहेड्रल एंगल से बनने वाली कायमा जावियों की जो तादाद होती है वो चार होती है, ठीक है। एक जिस्म का बलाई मंजर जो होता है वो प्लान कहलाता है। सही हो गया। एक हमवार सतह जिसकी सिर्फ लंबाई और चौड़ाई होती है उसको हम प्लेन कहते हैं, ठीक है, प्लान नहीं प्लेन कहा जाता है। Next chapter student chapter number six जो है Sectioning. और Sectioning क्या होती है कि हम किसी भी ड्राइंग में ड्राइंग को किसी जगह से काट कर इसकी अंदरूनी तफसील जो होती है उसको जाहिर करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा होता है कि जिस्म को काट कर अंदरूनी तफसील जाहिर करने को कहा जाता है। तो ये कहता है इसको Dimensioning भी कहते हैं, Sectioning भी कहते हैं, प्रोजेक्शनिंग भी कहते हैं और ऑल ऑफ these. But यहाँ पर मेरे हिसाब से जिस्म की जो है ना काट कर अंदरूनी तफसील जो होती है इसको ज़ाहिर करने को Sectioning कहा जाता है। इसका आंसर ठीक ये है। जिस्म के कुतर के रुख, जो इसके डाई के रुख जो सेक्शन होता है उसको एक्सिलरी एक्शन सॉरी सेक्शन कहा जाता है। जिस्म की लंबाई ज़ाहिर करने के लिए जो सेक्शन बनाया जाता है उसको लॉन्ग सेक्शन कहा जाता है, जो लंबाई के रुख बनता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है जो चौड़ाई के जो रुख सेक्शन बनाया जाता है उस सेक्शन को हम हाफ सेक्शन कहते हैं, ठीक है, यानी फ्रंट के हिसाब से अगर आप सेक्शन काट रहे होते हैं। सही हो गया। नेक्स्ट आता है हमारे पास जिस्म की अंदरूनी नज़र न आने वाली तफसील ज़ाहिर करने के लिए लगाई जाने वाली जो लाइन होती है उसको डॉटेड लाइन कहा जाता है, ठीक है, ये डॉटेड लफ्ज़ होगा। ऐसा सेक्शन जो असल से अलग बड़े साइज में जाहिर किया जाता है, इस किस्म के सेक्शन को हम डिटेल्ड सेक्शन यानी तफसीली सेक्शन कहते हैं। ऐसा सेक्शन जो जिस्म के अंदर ही नब्बे दर्जा यानी 90 डिग्री जाविये पर घुमाकर बनाया जाता है, इस किस्म के सेक्शन को रिवॉल्व्ड सेक्शन कहा जाता है।
ठीक है। नेक्स्ट आता है ऐसा सेक्शन जिसमें कटिंग प्लेन अहम हिस्सों में से गुजारने के लिए मुख्तलिफ सिमतों में मोड़ी जाती है, जिसे ऑफसेट सेक्शन कहा जाता है। तिरछे प्लान पर बनाया गया सेक्शन जो होता है वो एक्सिलरी एक्सिलरी सेक्शन जो है वो कहलाता है। ऐसा सेक्शन जिसमें तफसील डॉटेड लाइनों से जाहिर की जाती है, इसको फंटम सेक्शन कहा जाता है। ये सब सेक्शन की टाइप्स होती हैं। ऐसा सेक्शन जिसमें तफसील चौथाई हिस्सा में ज़ाहिर की जाती है, इस किस्म के सेक्शन को हाफ सेक्शन कहा जाता है। मुख्तलिफ मटेरियल्स या इमारत के हिस्सों के नमूना को सेक्शन किए हुए मंज़र में ज़ाहिर करने को जो है ना हम बोलते हैं हैचिंग, यानी वहाँ पे पैटर्न लगा लेते हैं हम। ऐसा सेक्शन जिसमें तफसीली जुज़ई तौर पर जो पार्शली तौर पर जिसे कहते हैं कुछ हिस्सा ज़ाहिर की जाती है, इस हिस्से को हम ब्रोकन सेक्शन कहते हैं। सेक्शन लाइनें सिर्फ बाउंड्री लाइन के साथ लगाई जाती हैं, जो बाउंड्री लाइन के साथ लगाई जाती हैं उसे आउटलाइन सेक्शन कहा जाता है। सेक्शन लाइनें सिर्फ तफसील तिरछे प्लान में ज़ाहिर की जाती हैं। अगर तफसील सिर्फ तिरछे प्लान में ज़ाहिर की जाए तो इसे एक्सिलरी सेक्शन कहा जाता है। ऐसा सेक्शन जिसमें पुर्जा जात अपनी फाइनल पोजीशन में लगाने के बाद तफसील ज़ाहिर की जाती है, इसे असम्बली जो सेक्शन है कहा जाता है। सेक्शंस हासिल करने के लिए बनाए जाते हैं, यानी हम सेक्शन क्यों बनाते हैं? हम सेक्शन बनाते हैं ताकि हमें इसकी इंटरनल डिटेल्स जो है वो हासिल हो सके। एंगुलर सेक्शन लाइन जो होती है उफकी लाइन के साथ जो जाविया बनाती है वो 45 डिग्री होता है। मशीन के छुपे हुए हिस्से की तफसील के लिए जो लाइन लगाई जाती है उसे डॉटेड लाइन कहा जाता है। Next chapter student dimensioning. Dimensioning कहती हैं पैमाइश लिखने को कि जब हम कोई डायग्राम बनाते हैं, जब कोई Geometrical Figures जो भी शेप बनाते हैं तो उसको जो है उसके साइज़ को ज़ाहिर करने के अमल को Dimensioning कहा जाता है। ये स्केचिंग में ये इस्तेमाल नहीं होते, स्केचिंग में इंस्ट्रूमेंट जो है वो इस्तेमाल नहीं होते। दायरा का कुतर ज़ाहिर करने के लिए पैमाइश की जो किस्म जो हम इस्तेमाल करते हैं वो साइज़ Dimensioning या डायमेंशन कहलाती है। दायरे के मरकज़ का किनारे से फासला ज़ाहिर करने वाली पैमाइश जो होती है वो लोकेशन डायमेंशन कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट आता है ऐसी पैमाइशें जो एक ही किनारे से शुरू हों उसको हम बेस लाइन कहते हैं। डायमेंशन का ऐसा सिस्टम, ऐसा निज़ाम जिसमें एक ही सिमत इख्तियार की जाती है उसे अन यूनिडायरेक्शनल जो है वो कहा जाता है। डायमेंशन का ऐसा निज़ाम जिसमें दो सिमतें इख्तियार की जाती हैं तो उसको हम अलाइंड कहते हैं। तीर के निशानात वाली लाइन जो कि ड्राइंग के ऑब्जेक्ट की लाइन के मुतवाज़ी लगाई जाती हैं, इनको हम डायमेंशन लाइन कहते हैं। ऐसी लाइन जो ऑब्जेक्ट का साइज़ ज़ाहिर करने के लिए जिस्म के बाहर अमूदन लगाई जाती है, तो इस किस्म की लाइन जो होती है वो एक्सटेंशन लाइंस कहलाती है, जो डायमेंशन लाइन के इतराफ़ पर लगाई जाती हैं। ऑब्जेक्ट का साइज़ ज़ाहिर करने के लिए जिस्म से बाहर तीर के निशान वाली जो लाइन होती है उस लाइन को हम लीड लेडर लाइन जो है वो कहा जाता कहते हैं। म्यारी तीर के निशान की चौड़ाई और लंबाई की जो निस्बत होती है वो एक तीन रखी जाती है। तीर की लंबाई अमूमन तौर पर जो है रखी जाती है, और ये लंबाई कितनी रखी जाती है? ये रखी जाती है थ्री टाइम ऑफ विड्थ, यानी जो हमारी चौड़ाई होती है उसका तीन गुना। Dimensioning का उंसर जो होता है, इसका उंसर जो है वो आपका, एक मिनट रुकिएगा, ठीक है। Dimensioning का उंसर होता है कि इसमें डायमेंशन लाइन होती है, एक्सटेंशन लाइन होती है और लेडर लाइन, लीदर लाइन होती है या लेडर लाइन होती है। ऑल ऑफ these, ये तीनों Dimensioning के लाजमी यानी एलिमेंट्स हैं। एक्सटेंशन लाइन और ऑब्जेक्ट लाइन के दरमियान फासला जो होता है वो दो मिलीमीटर होना चाहिए। मखसूस पैमाइश है वो है साइज एंड लोकेशन, ये एक मखसूस पैमाइश होती है, ठीक है, यानी स्पेसिफिक डायमेंशंस। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये हमारी है Pictorial Drawings, ठीक है। Pictorial Drawing चैप्टर में सबसे पहला क्वेश्चन है, ऐसी ड्राइंग जिसके एक ही व्यू में लंबाई, चौड़ाई और मोटाई जाहिर की जाए, इसको पिक्टोरियल कहा जाता है। आइसोमेट्रिक स्केल आम स्केल का तकरीबन जो 82% होता है। आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन का तिरछा एक्सिस उफकी लाइन के साथ जो जाविया बनाता है वो 30 डिग्री होता है। आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन इस ड्राइंग की एक किस्म है जिसे एक्सोनोमेट्रिक कहा जाता है। एक्सोनोमेट्रिक दायरे की आइसो आइसोमेट्रिक व्यू इस तरह का नज़र आता है और वो दायरे का जो आइसोमेट्रिक व्यू होता है वो पैराबोला नज़र आता है। ऑब्लिक व्यू में रीसीडिंग एक्सिस के दरमियान जो जाविया होता है वो 45 डिग्री होता है, ठीक है। इसमें एक क्वेश्चन है, it is an imaginary point situated at infinite distance away from the station point, ठीक है। एक ऐसा लामहदूद पॉइंट जो होता है जो कि स्टेशन पॉइंट से किसी लामहदूद जो है मकाम तक वाक़ हो, तो फिर इस मुकाम के लिए हम इसको विनिशिंग पॉइंट जो है वो कहते हैं। प्रोस्पेक्टिव व्यू इस ड्राइंग की एक किस्म होती है। तो प्रोस्पेक्टिव व्यू जो होती है वो Pictorial Drawing की एक किस्म है। ऑब्लिक व्यू इस किस्म की ड्राइंग की किस्म है, तो ऑब्लिक व्यू भी Pictorial Drawing की ही एक किस्म है। ऑब्लिक व्यू इस ड्राइंग की एक किस्म है। इसके अलावा Pictorial Drawing की ही ये एक किस्म है। अब वो कहता है Pictorial Drawing की किस्म है, तो Pictorial Drawing जो होती है ये एक्सोनोमेट्रिक, ऑब्लिक और प्रोस्पेक्टिव ये तीनों तरह की होती है। एक्सोनोमेट्रिक प्रोजेक्शन की जो किस्म होती है वो हमारी आइसोमेट्रिक, डायामेट्रिक, ट्राइमेट्रिक ये तीनों किस्म की होती है। आइसोमेट्रिक ड्राइंग बनाने का तरीका जो होता है वो बॉक्स मेथड और ऑफसेट मेथड होता है। ऑब्लिक प्रोजेक्शन की जो एक किस्म है जिसे कैबिनेट कहा जाता है। प्रोस्पेक्टिव ड्राइंग में ज़मीनी सतह पर मुंतखब करदा प्लान जो होता है उस प्लान को हम ग्राउंड प्लान ग्राउंड प्लान कहते हैं। जब किसी ठोस जिस्म के तीनों महवरों के दरमियानी जाविये बराबर हों तो ऐसे मंजर को, ठीक है, तो फिर इस किस्म के मंजर को हम आइसोमेट्रिक जो व्यू होता है वो कहते हैं। ऐसी ड्राइंग जिसमें ऑब्जेक्ट के तीनों पहलू एक ही व्यू में दिखाए जाते हैं तो फिर इसको भी हम axonometric projection, prospective projection, oblique projection यानी ऑल ऑफ these, ये सारे के सारे प्रोजेक्शन जो हैं ये उस टाइप में आते हैं। ये व्यू कैमरे से ली गई तस्वीर के मुशाबा होता है और वो व्यू आपका जो है वो प्रोस्पेक्टिव व्यू कहलाता है। Next chapter student, chapter number nine, auxiliary view. ठीक है, ऐसा प्लेन जो जिस्म की तिरछी सतह के मतवाजी होता है इसको हम एक्सिलरी प्लेन कहते हैं। एक प्लेन जो कि ऑब्लिक प्लेन के मतवाजी होता है इसको हम एक्सिलरी प्लेन ही कहते हैं। किसी जिस्म की तिरछी सतह का मुकम्मल साइज जाहिर करने वाला मंजर जो होता है उसको एक्सिलरी एक्सिलरी व्यू जो है वो कहा जाता है। ये तीन तरह में देखें डेफिनेशंस बन रही है। हम एक्सिलरी व्यू में तफसील हासिल करते हैं तो इससे हमें जो होती है इंक्लाइंड यानी तिरछी लाइनें जो होती हैं या तिरछा व्यू जो होता है वो मिलता है। एक्सिलरी व्यू बनाने से पहले कौन से प्रोजेक्शंस बनाए जाते हैं? इससे पहले हमें Orthographic Projection बनाना पड़ता है।
ऐसा एक्सिलरी व्यू जो एक प्रिंसिपल प्लेन के साथ अमूदन जबकि दीगर दोनों के साथ तिरछा हो, तो फिर इसको हम प्राइमरी व्यू या प्राइमरी प्रोजेक्शन जो है वो कहेंगे। ऐसा एक्सिलरी व्यू जो किसी भी प्रिंसिपल प्लेन के साथ अमूदन नहीं होता तो फिर इसको हम सेकेंडरी एक्सिलरी व्यू जो है वो कहते हैं। अगर तिरछी सतह की लाइन उफकी प्लेन में नज़र आए तो ऐसे एक्सिलरी व्यू को कहा जाता है, उसे कहते हैं टॉप एक्सिलरी व्यू। अगर तिरछी लाइन जो होती है, सतह की लाइन अमूदी लाइन में नज़र आए तो ऐसे एक्सिलरी व्यू को जो है हम फ्रंटल एक्सिलरी व्यू कहते हैं। गैर मुतवाज़ी एक्सिलरी व्यू की जो किस्म होती है उसे बाईलैटरल एक्सिलरी व्यू कहा जाता है। प्राइमरी एक्सिलरी व्यू की किस्म जो होती है उनमें फ्रंटल एक्सिलरी व्यू और टॉप एक्सिलरी व्यू ये दोनों टाइप्स जो हैं वो शामिल होती हैं। प्राइमरी एक्सिलरी व्यू की जो किस्म होती है वो किस्म हमारी जिसमें फ्रंटल एक्सिलरी व्यू, मेरा ख्याल टू टाइम्स ये क्वेश्चन आ गया हुआ है, ठीक है, तो इसका होगा ए एंड बी, ठीक हो गया। गैर मुतवाज़न एक्सिलरी व्यू की जो किस्म होती है इस किस्म को हम अन जो यूनिलैटरल एक्सिलरी कहते हैं। अजसाम की हकीकी अशकाल इसकी मदद से दिखाई जाती है और वो शक्ल होती है हमारी एक्सिलरी व्यू। तो आपने देखा यहाँ तक अभी इसी चैप्टर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। रेफरेंस लाइन की दोनों जानिब बनाए जाने वाली एक्सिलरी व्यू जो होती है, इस किस्म की व्यू जो होती है वो सिमेट्रिकल होती है। अगर रेफरेंस लाइन जिस्म को दो बराबर हिस्सों में तकसीम कर दे तो फिर हम ऐसे व्यू को बायलैटरल व्यू जो है वो कहते हैं। ठीक हो गया स्टूडेंट। नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर हमारा आता है सतही फैलाव, Surface Development. ठीक है, तो डेवलपमेंट को कहा जाता है। डेवलपमेंट जो होती है इसमें हमारे पास सरफेस पैटर्न ड्राइंग्स जो होती हैं ये डेवलपमेंट में शामिल होती हैं। ऐसी ड्राइंग जिसमें जिस्म को सीधी सतह पर खोलकर जाहिर किया जाता है उसे डेवलपमेंट कहा जाता है। ऐसी ड्राइंग जिसमें ड्राइंग की डेवलपमेंट जाहिर की जाए उसे पैटर्न ड्राइंग कहा जाता है। पैटर्न ड्राइंग तमाम तफसील जाहिर की जाती है एक सिंगल प्लेन में। एक सिलेंडर इस तरह की सतह जो होती है वो सिंगल कर्व्ड में होती है। एक कोन जिसकी सतह जो होती है वो भी एक सिंगल कर्व में होती है। और कुरा इसकी सतह जो होती है, जो कुरा होता है वो डबल कर्व में होता है, ठीक है, क्योंकि ये एक सॉलिड फिगर होती है। नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 11, अमूदी सॉरी इमारती ड्राइंग जो होती है यानी बिल्डिंग बिल्डिंग से रिलेटेड ड्राइंग्स, Building Drawings, ठीक है। इमारत का मकसद होता है रहायशी लोगों को महफूज करे। किससे बचाए? थीफ, चोरों से, हॉट सीज़न गर्मी के मौसम से, कोल्ड सीज़न ठंडे मौसमों में सर्दियों से। ऑल ऑफ these. Bank इस किस्म की इमारत होती है, ये कमर्शियल इमारत होती है। सिनेमा इस किस्म की इमारत होती है। जो सिनेमाज वगैरह होते हैं ये रिक्रिएशन बिल्डिंग होती है। रेलवे स्टेशन जैसी इमारत जो होती है, इस किस्म की इमारत पब्लिक जो बिल्डिंग्स कहलाती हैं। जनरल पोस्ट ऑफिस इस किस्म की इमारत होती हैं। तो जनरल पोस्ट ऑफिस जो होती हैं ये ऑफिस इमारत होती हैं। बावर्ची खाने का खाना का कम से कम साइज़ जो होता है वो चार स्क्वायर मीटर रखा जाता है। सुपर स्ट्रक्चर में शामिल इमारत का हिस्सा जो होता है जिसमें पार्टीशन वॉल, सनशेड, रूफ, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। ऐसी ड्राइंग जिसमें कमरों के साइज़, दरवाज़ों की पोजीशन और दरवाज़ों की मोटाई जो है ज़ाहिर की जाती है, इसमें डिटेल्ड प्लान में ये चीज़ें शामिल होती हैं। ऐसी ड्राइंग यानी वो ड्राइंग की किस्म जिसमें चार दीवारी के अंदर प्लाटों, फूलों की क्यारियों और पैदल रास्तों की निशानदही की जाती है, इस किस्म की ड्राइंग जो होती है वो लैंडस्केप प्लान कहलाती है। बाथरूम फिक्सचर जो है वो आ, हमारा है, इसमें शावर, वॉश एंड बेसन और डब्ल्यूसी जिसे वाटर क्लोजेट कहते हैं, ये तीनों चीज़ें शामिल होती हैं। Portion of the building between ground level and floor level, यानी ग्राउंड लेवल और फ्लोर लेवल के दरमियान में जो बिल्डिंग का हिस्सा होता है, इस हिस्से को हम प्लिंथ कहते हैं। वॉश बेसन इस किस्म की फिटिंग के अंदर शामिल होता है या इसकी फिटिंग कहलाती है जिसे एब्लूशन फिटिंग कहते हैं। एक इमारत में पेंट्री कमरा जो होता है उससे क्या मुराद होता है? पेंट्री कमरे से मुराद होता है यूटेन यूटेंसिल स्टोरिंग। एक प्लान जिसमें दीवारों की मोटाई को सिंगल लाइन से जाहिर किया जाता है, इस किस्म के प्लान को लाइन प्लान कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा यहाँ पर, एक व्यू जिसमें बुनियाद की चौड़ाई और गहराई दिखाई जाती है उसे क्रॉस सेक्शन कहा जाता है। एक प्लान जो बिल्डिंग के मोहल्ले वकू को जाहिर करता है तो इस किस्म के प्लान को हम साइट प्लान कहते हैं। एक प्लान जो बुनियाद की तफसील जाहिर करता है, यानी ऐसा प्लान जो बुनियाद की तफसील जाहिर करे तो फिर इस किस्म के प्लान को फाउंडेशन प्लान कहते हैं। एक प्लान जो प्रोजेक्ट के मोहल्ले वकू को जाहिर करता है तो इस किस्म के प्लान को साइट प्लान कहा जाता है। प्लान में डॉट दिखाने का मत जो सिंबल होता है जो डॉट दिखाता है, तो इसमें जो आप देख सकते हैं क्योंकि एक डायग्राम है तो ये सी वाली ऑप्शन जो होती है ये डॉट दिखाने वाला सिंबल होता है, ठीक है। आरसीसी को जाहिर करने के लिए जो सिंबल होता है इसमें आप देख सकते हैं वो ऑप्शन बी है, जिसमें ये पैटर्न जो बनाया गया है। जदूल की सूरत में दी गई शक्ल जिसमें ड्राइंग इस्तेमाल करते हैं, जो मुख्तलिफ यानी कि इस्तेमाल होने वाली रवायतों में ज़ाहिर की जाए, तो फिर इसको जो है हम लेजेंड्स कहते हैं, जिसके मतलब जिसके अंदर आप ना एक पैटर्न बनाते हैं या किसी अलामत को ज़ाहिर करते हैं, साथ उसके नाम को भी मेंशन कर रहे होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें शामिल होती हैं। नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारा चैप्टर नंबर 12, House Planning, ठीक है। तो इसमें हम बिल्डिंग के प्लान्स करते हैं और स्टूडेंट ये हमारा लास्ट चैप्टर है, इसमें मकानात डिज़ाइन करने और आवाम को सहूलियात फराहम करने के फ़न जो होता है, इस फ़न को हम House Planning कहते हैं, ठीक है। इमारत के लिए जगह के इंतखाब पर असर अंदाज असर अंदाज होने वाला जो अमल होता है ना, जिसमें आपकी विंड डायरेक्शन होती है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल डायरेक्शन होती है, रोड डायरेक्शन होती है, ये तीनों चीज़ें शामिल होती हैं। इमारत के प्लान की तरतीब देने के फ़न को जो है हम ओरिएंटेशन कहते हैं। इमारत के लिए मौजूद जगह जो होती है उनमें hard area, field area, green area, all of these, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। जगह का इंतखाब और इमारत के रुख का इंतखाब इसके अहम मकासिद होते हैं जो House Planning कहलाते हैं। यानी ये सब हमारे जो House Planning होती है ना उसके मकासिद हैं, मेन पॉइंट्स हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स हैं। इस मरहला पर शमसी गर्दिश को मद्देनज़र रखा जाता है और वो मुकाम होता है House Planning, ठीक है ना। House Planning का मरहला होता है जिसमें हम कंसीडरेशन करते हैं सन पाथ की। सीढ़ियाँ और स्टोर इस सिमत में मुहैया किए जा जाते हैं और वो सिमत होती है आपकी नॉर्थ की सिमत यानी शुमाल की सिमत, ठीक हो गया। ए, नहीं ए, हाँ ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा घर में बावर्ची खाना को, जो बावर्ची खाने की जो बेहतरीन सिमत जो होती है वो ईस्ट, ठीक है ना, मशरिक की सिमत जो है बेहतर तसव्वुर की जाती है। घर में बेडरूम की बेहतरीन सिमत जो होती है वो हम वेस्ट यानी मगरिब की सिमत को बेहतर तसव्वुर करते हैं। पाकिस्तान में लेवलिंग रूम का रुख जो है वो होना चाहिए, लेवलिंग लेवलिंग रूम का जो रुख होता है वो साउथ की जानिब होना चाहिए, यानी जनूब की जानिब होना चाहिए। ड्राइंग रूम का रुख जो होता है वो होना चाहिए जी ड्राइंग रूम जो है इसका रुख in between south east to south west, ठीक है ना, यानी साउथ ईस्ट है ना, मशरिक से जनूब, ऐसे करके बस आप ये देख लें, जब एक्सिस होंगे तो उसके मुताबिक आप समझ जाएंगे, ठीक है ना। कमरों की तरतीब की सिमत मुकर्रर करने को कहा जाता है ओरिएंटेशन। इमारत की सिमत के इंतखाब पर असरअंदाज होने वाला अमल जो होता है उसमें sun path, direction of street, wind direction, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। पीडब्ल्यूडी के कवायद के मुताबिक क्लास सी के प्लॉट जो होते हैं इनका साइज़ पाँच हज़ार स्क्वायर फीट जो है वो होता है। बिल्डिंग में हवा की आमदोरफ्त जो होती है उसको हम वेंटिलेशन कहते हैं। इमारत की वेंटिलेशन पर असर होता है जिसमें direction of wind, position of windows, temperatures, all of these, इन सारी चीज़ों का जो है वो असर होता है। बिल्डिंग की वेंटिलेशन का मैकेनिकल तरीका जो होता है जो कि एग्जॉस्ट फैन, एयर कंडीशनिंग यानी एसी और उसके बाद सक्शन, तो ये ऑल ऑफ दीज, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं। आम किस्म की इमारत के लिए डीपीसी जो होती है, बल्कि एक क्वेश्चन रह गया है, the arrangement of rooms in a building with respect to sun and air, तो वो आपकी एयर कंडीशनिंग होती है यानी एसी के इस्तेमाल से। आम किस्म की इमारत के लिए डीपीसी की मोटाई जो है वो दो सेंटीमीटर रखी जाती है। तो उम्मीद करता हूँ कि स्टूडेंट्स आपको जो है ये civil, basic civil engineering drawing civil 143 जिसके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किया आपको समझ आए होंगे। और अगर अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आपको नई वीडियोस, नई अपडेट्स जो हैं वो बर वक्त और आसानी मिलती रहें। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।